तो हाय यार, मैं हूं हुसैन अली खान, आप देख रहे हैं the bro poultry. आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं Ascites के बारे में कि Ascites से अपने बर्ड को कैसे बचाएं। ठंडी के मौसम में अपने Ascites से अपने बर्ड को कैसे बचाएं। वैसे मैंने Ascites के ऊपर एक फुल मतलब नॉर्मल जो वीडियो होता है वो मैंने बना दिया है और दो क्या मेरे वीडियो जो है Ascites के ऊपर ऑलरेडी मौजूद है मेरे चैनल पे, उसमें आप लोग देख सकते हैं। लेकिन इसमें थोड़ी सी अलग बात करेंगे। इसमें ये बात करेंगे कि मतलब ठंडी का जो मौसम चल रहा है, जैसे कि अभी का जो सीज़न चल रहा है ना, इसमें जो है हम लोग अपने बर्ड को Ascites से कैसे बचाएंगे। तो सबसे पहले जो है थोड़ा बहुत देख लेते हैं Ascites के बारे में, उसके बारे में, इसके बारे में Ascites से थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। तो Ascites जो है वो होता कि वैसे तो मैंने अपने पुराने वीडियोज़ में जिसमें Ascites के Ascites के बारे में बनाया तो बनाया था, तो उसमें जो है आ, मैंने बताया ही था। तो जैसे कि एक आप लोग यहाँ पे तीसरे नंबर पे देख सकते हो पुअर वेंटिलेशन। तो जाहिर सी बात है जब ठंडी होती है तो ठंडी में यार गुड वेंटिलेशन जो है मिलना बहुत ही मुश्किल होता है। पुअर वेंटिलेशन ही होता है, लेकिन पुअर वेंटिलेशन को कैसे हम लोग थोड़ा सा और परफेक्ट करके अपना काम बना सकते हैं उसके क्या होता है वो हम लोगों को देखना होगा। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हो ना, जो लोग पैलेट का, का फीड खिलाते हैं ना, जो पैलेट का जो फीड खिलाते हैं, चौथे नंबर पे देख सकते हो कि चौथे नंबर पे है पैलेट फीड, यानी कि जो लोग पैलेट फीड खिलाते हैं उसकी वजह से भी जो है Ascites आ सकता है। अब ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे के सारे जो पैलेट फीड खिलाते हैं उनकी वजह से Ascites आता है, लेकिन हाँ पैलेट फीड खिलाने की वजह से आ, कुछ हद तक Ascites आने का क्या चांसेस जो है हमारे बढ़ जाते हैं। उसके बाद जो है इसमें आप दूसरे नंबर पे आप देखोगे रैपिड ग्रोथ, यानी कि जो 21 दिन तक का मुर्गा होता है ना, आप उसको भी जानते हो, काफ़ी नॉर्मल बॉडी वेट चलता है, क्या मतलब 180 200 ग्राम, उसके बाद 400, 440, 460, उसके बाद सीधा इक्कीस दिन, इक्कीसवें दिन तक जो है 800 ग्राम, 800 ग्राम, 840 ग्राम, 800, 860 ग्राम। लेकिन जैसे ही बर्ड जो है हमारा पार करता है 28वां दिन या 28वां दिन टच करता है, सीधा सीधा बॉडी वेट जो है सीधा 1400 ग्राम, यानी कि लगभग लगभग 600 ग्राम तक की छलांग होती है, 600 ग्राम। तो वो बहुत तेज़ी से ग्रोथ होता है, जिसकी वजह से जो है उसके में जो मेन कारण है इसमें आप पहले नंबर पे दे सकते हो कि ब्लड में जो है ना, ब्लड में एक सॉरी एटमॉस्फेयर का O2 मतलब क्या ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। मतलब जाहिर सी बात है जब इस तरीके से जो है पूरी तरीके से पैक रखेंगे, ये इधर से पैक, वो उधर से पैक और सारा तरीके से पैक, तो जाहिर सी बात है बर्ड इसमें बीट ज़्यादा करेगा, जो बर्ड है वो बीट ज़्यादा करेगा और सब कुछ बर्ड ज़्यादा करेगा। तो जाहिर सी बात है इन्वायरमेंटल इन्वायरमेंट में मतलब जो जहाँ पे ये लोग रह रहे हैं, बाहर में ऑक्सीजन की मात्रा कम नहीं हो रही, लेकिन जहाँ पे बर्ड रह रहे हैं वहाँ पे ऑक्सीजन की मात्रा कम हो रही है, जिसकी वजह से ये आ, हो जाता है। तो यहाँ पे आप इसमें ये भी देख सकते हो काजेज ऑफ Ascites में जो है इसमें लिखा गया है इनसफिशियंट ऑक्सीजन ऑफ ब्लड, यानी कि इनके जो खून होता है ना ब्लड के, जैसे कि सबके बॉडी में एक खून होता है जो इनका दौड़ता रहता है, तो बर्ड के बॉडी के अंदर जो खून होता है ना यार, उस खून में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो गई, और जो ऑक्सीजन की मात्रा कम हो गई ना तो बड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो वही आ, तो ये मेन कारण है, क्या बोलते हैं असाइड, मतलब खून में जब खून में जो है ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, और खून में ऑक्सीजन की मात्रा कम किन की वजह से होती है ये मैंने आप लोगों को बता दिया। इसमें जो है सॉल्ट यानी कि नमक भी आता है, उसके बाद फंगस भी आता है। तो फंगस के लिए तो Toxin Binder हम लोग यूज करते ही करते हैं, तो Toxin Binder आप यूज कर किया करिए। जो मैंने अभी एक स्केड्यूल बनाया है कि मेडि मतलब सॉरी मेडिसिन देने का स्केड्यूल, कैसे अपनी बर्ड को मेडिसिन देना है, तो उसमें तो मैंने टॉक्सिसिटी के ऊपर काफ़ी ध्यान में ध्यान रखते हुए बनाया, तो वो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। तो आप मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप जो है वो मेडिसिन स्केड्यूल जो है फॉलो कर सकते हो। अगर मैं लिख पाया <laughs> तो दे दूँगा, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं कि इसको हमको ठीक कैसे करना है कि अपने जो हमारे बर्ड हैं उनको, ये सब तो बात हो गई थ्योरी की, ठीक है। तो थ्योरी तो अपने जो भी प्रैक्टिकल लाइफ होता है उसमें थ्योरी का काम नहीं आता, सिर्फ थ्योरी से हमें थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन गेन होती है, बाकी करना तो हमको अपने से होता है। तो ठीक है, जैसे भी आपके बर्ड धीरे धीरे बड़े होते जाते हैं, आपको इनको जो है इस तरीके से जो है गैप देना है अपने, जैसे कि यहाँ पे गैप, यहाँ पे है ना, ये यहाँ पे पर्दे तो आपको लगाना है, लेकिन पर्दे के दोनों पर्दे के बीच में गैप देना। कई, कई सारे लोग क्या करते हैं, अब ये है ना, ये पर्दे को इस पर्दे के साथ साट देंगे और एकदम से एकदम प्लेन, एकदम सीधी सीधाई में लेके जाएंगे, कहीं से भी बर्ड को ऑक्सीजन आने की जगह नहीं है। तो ऐसा नहीं करना है, इस तरीके से आपको फुल गैप देना है। जैसे कि एक यहाँ पे पर्दा लगाया, जो छत वाला पर्दा आपने यहाँ लगाया तो छत वाला पर्दा आप यहाँ से लगाओ, ताकि ऊपर से जो भी हवाएँ हैं वो आती रहे। लेकिन ध्यान दो कि ठंडी लग सकती है इस वजह से, तो ये साइड वाला जो भी झिल्ली है इसको आप हमेशा बंद रखोगे, लेकिन ये आ, ये आप खोल के रखोगे हमेशा जो है, जितनी जितनी भी जगह पे जॉइंट मारोगे वहाँ पे जो है आप इस तरीके से खोल के रखोगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे खुला हुआ है। उसके बाद आगे चलता हूँ मैं, आ, यहाँ पे एक मिनट, ये देखो यहाँ पे भी खुला हुआ है, ये भी ये भी जो है पूरा खुला हुआ है। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा खोल के रखना है। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ की बात कर लें कि जो भी आप खोल के रखते हो ना, सब कुछ आप इस सब तरीके से कुछ भी कर लो, लेकिन आपको जो है हवा जो है ना, जब आप एक तरफ का पर्दा भी आप खोलोगे, क्योंकि नॉर्मल आपको एक तरफ का तो पर्दा खोलना ही पड़ेगा। आप को हमेशा कोशिश करो कि पूरब की तरफ का पर्दा खोलो, क्योंकि पूरब की तरफ से हवाएं इस मौसम में कम चलती, जब भी चलती है तो ठंडी हवा चलती है, लेकिन कम चलती है। आ, तो पूरब की तरफ का हवा खोलो और पूरब की तरफ दिन के टाइम में ये आप एग्जॉस्ट फ़ैन लगा दो, एग्जॉस्ट फ़ैन ये लगा दो और इसे ऑन किए रहो, एग्जॉस्ट फ़ैन को ऑन किए रहो, ताकि एग्जॉस्ट फ़ैन आपका चलता रहे और हवा जो है सारी की सारी बाहर निकलते रहे। ये तो आप करोगे, ये तो दिन के टाइम में आप करोगे ही करोगे, लेकिन जब आपका बर्ड बड़ा हो जाता है, जैसे कि अभी ये बर्ड हैं, अभी ये बर्ड लगभग छब्बीस दिन के हैं, ठीक है, छब्बीस दिन के हैं, सत्ताईसवां दिन अभी स्टार्ट हो जाएगा इन लोगों का, तो छब्बीस दिन के हैं, तो अब इनको क्या है, अब इनके अंदर ठंडी को सहने की क्षमता थोड़ी सी बढ़ गई है। तो अब इनको क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं नॉर्मल कंडीशन में अपना सारा का सारा पर्दा जो है उठाते हैं हर तरफ का शाम के पाँच बजे, शाम के पाँच बजे, साढ़े पाँच बजे, और कुछ लोग तो चार बजे ही अपना सारा का सारा पर्दा उठा के बंद कर दिया। अब आप अगर साढ़े चार बजे, चार बजे अपना पर्दा बंद कर दे रहे हो और आपका पर्दा अगले दिन खुलेगा कब? अगले दिन आपका पर्दा बिना सात बजे से आठ बजे से पहले नहीं खुले, अगर धूप नहीं निकली तो नौ नौ दस दस बज जाएगा, यानी कि बस चार से चार बारह घंटा। उसके बाद लगभग अगर आप आठ भी आठ बजे भी खोल देते हो, यानी कि सोलह घंटा यार, सोलह घंटे तक आपका फार्म पूरी तरीके से बंद है। तो आपको क्या लगता है आपका बर्ड बचेगा अमोनिया से? उसको ऑक्सीजन कहाँ से मिले? ऑक्सीजन मिलने का कुछ रास्ता नहीं। आपने ये सब भी जो है आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी मैंने काफ़ी ज़्यादा गैप दिया हुआ है, ठीक है। तो आपने गैप नहीं दिया, कुछ नहीं दिया, तो आप इस तरह का गैप दो। और जो जब बर्ड बड़े हो जाएं, जब ये बर्ड जो है, ये बर्ड आपके बड़े हो गए, अब इनके अंदर ठंडी सहने की क्षमता है, तो आप लगभग लगभग रात के ग्यारह बजे तक, बारह बजे तक, जब तक आप देखो इन्वायरमेंटल टेम्परेचर अगर दस डिग्री सेल्सियस के जब तक नीचे नहीं जा रहे, इन्वायरमेंटल टेम्परेचर दस डिग्री सेल्सियस, दस डिग्री सेल्सियस के जैसे ही नीचे जाएगा वैसे ही आप पर्दा बंद करके पर्दे उर्दे उठा दो। लेकिन जब तक इन्वायरमेंटल टेम्परेचर दस डिग्री सेल्सियस नीचे नहीं जा रहा है तब तक क्या करना है, बाकी तरफ का जैसे कि इस तरफ अपने एग्जॉस्ट नहीं लगे तो इस तरफ का पर्दा आपको बंद कर दो, इस तरफ एग्जॉस्ट लगा है तो इस तरफ का आप पर्दा आप रहने दो, इस तरफ का पर्दा जो है जितना ज़्यादा मतलब जितना ऊपर ऊपर लग तक ले जा पाओ उतना ऊपर तक ले जाओ, और बाकी जो है मतलब ये पूरा नीचे तक मत रखा करो और पर्दे को ऐसे ऊपर की तरफ बंद कर दिया करो, मतलब जो भी हवा आनी रहेगी वो इधर से रहेगी और जो भी आ, ये रहेगा आ, अमोनिया रहेगी वो इधर से निकलेगी। जब आप रात के ग्यारह बजे तक बारह बजे तक अपना ये चलाए रहोगे ना, एग्जॉस्ट फैन चलाए रहोगे, उसके बाद जब देखोगे कि इन्वायरमेंटल टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस के नीचे जा रहा है और फार्म का टेम्परेचर लगभग लगभग आपके 16 डिग्री तक पहुंच गया, वैसे 18 डिग्री 19 डिग्री रहता है तो ठीक है, लेकिन 16 डिग्री तक भी पहुंच गया आप देख रहे हो, तो उस कंडीशन में आप अपने पर्दे वर्दे सब उठा दो, सब बंद कर दो। उसके बाद आप क्या करना है, अब आपको कुछ नहीं करना, आप, आप आराम से जो भी पानी दाना अपने बर्ड को दियो, पानी दाना दे दो और आराम से आप सो जाओ। उसके बाद जब भी सुबह में उठो तो वापस से जब देखो कि इन्वायरमेंटल टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस, यानी कि इन्वायरमेंटल टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस आराम से 7 बजे तक पहुंच जाता है। तो जब देखो अब मोबाइल में देख लो इन्वायरमेंटल टेम्परेचर 10 डिग्री तक पहुंच गया, लेकिन फिर भी अभी कोहरा है और कुछ है, तो फिर से ये पर्दे नीचे करो और अपना एग्जॉस्ट फैन चालू कर दो ताकि आपकी अमोनिया निकलती रहे। अगर आपकी अमोनिया निकलती रहेगी तो आपके बर्ड में ये वाली प्रॉब्लम, आ, जो भी आ, पेट में ये वाली प्रॉब्लम है पानी भरने की, अब नहीं। अब अगर किसी के पास ये एग्जॉस्ट फ़ैन नहीं है, तो एग्जॉस्ट फ़ैन नहीं है तो गर्मियों के टाइम में हम लोग क्या यूज करते हैं, गर्मियों के टाइम में हम लोग टेबल फ़ैन यूज करते हैं। तो टेबल फ़ैन को ही आपको अपने जाली पे फिक्स कर देना, जाली पे या फिर कहीं पे भी जो है हवा में रहे, क्योंकि टेबल फ़ैन अगर आप ज़मीन पे रखेंगे तो यहीं ज़मीन यहाँ तक आएगा ही, ठीक है, यहीं तक आएगा, तो वो भी क्या प्रॉब्लम हो जाएगी। तो टेबल फ़ैन भी फिक्स कर रहे हो तो टेबल फ़ैन का सिर निकाल के आप यहाँ पे कुछ ऊपर की तरफ फिक्स करो और ये ये हो गई हवा ऑक्सीजन निकालने की बात। अब पर्दे के बारे में बात कर लूँ तो पर्दा कभी भी जो है ना, आप गर्मी के टाइम में कैसे भी पर्दे रखो, गर्मी के टाइम में भी वैसे अगर आपके पर्दे हमेशा जब भी आप एक चीज़ का ख्याल रखो, पर्दे हमेशा आपके नीचे की तरफ खुलने चाहिए और ऊपर की तरफ बंद होने चाहिए। अब इससे क्या होगा, क्योंकि अगर आपके पर्दे जो है ऊपर, मतलब यहाँ पे आपने ऊपर कहीं पे पर्दे फिक्स कर दिया और नीचे की तरफ बंद हो रहे, तो नीचे की तरफ बंद करना रहेगा ना, तो एक तो जो है आपको पर्दे खोल के भी रखने, जब पर्दे खोल के रखने तो नीचे से जो हवा आएगी वो डायरेक्ट आएगी, चाहे ठंडी में है तो ठंडी में ठंडी हवा डायरेक्ट आएगी, गर्मी है तो सीधा लू अंदर घुसेगी। तो क्या करना है आपको, हमेशा पर्दे जो है नीचे की तरफ रखना है और पर्दे ऊपर की तरफ बंद हो। अब जब पर्दे आप ऊपर की तरफ बंद करोगे तो यहाँ पे आप आराम से जो है उसका लाइन लेंथ देख के कि हाँ इतना बंद कर दिया, अब ऊपर से जो भी सारी हवा जो है ना, अगर आपने यहाँ से मैं दिखाता हूँ, आपने ये मान लो यहाँ तक पीला वाला पर्दा जो है ना, आ, इस रस्सी तक आपने पीला वाला पर्दा बंद कर दिया नीचे से। अब आपके पास ऊपर से इतनी जगह बच रही है, ठीक है। अब जब इतनी जगह बच रही है आपकी तो इतनी जगह आप खोल दो, यहाँ से आपको क्या बोलते हैं हवा आती रहेगी। और अगर आपके पास एग्जॉस्ट फैन वैन नहीं है, लेकिन और आपके बर्ड लगभग लगभग तीस तीस दिन से ऊपर के हो गए हैं, यानी कि या फिर अट्ठाईस दिन से ऊपर के हो गए, उनका बॉडी वेट डेढ़ के जी के पास पार हो गया है, तो एग्जॉस्ट फैन चालू रहे या ना चालू रहे, बस आपके टम, अंदर का टेम्परेचर सोलह डिग्री रहना चाहिए फार्म के अंदर का। आप यहाँ से पर्दे को इतना एक फीट तक, एक फीट दो फीट तक पर्दे कम से कम यहाँ से इतना इतना पर्दे आप एक तरफ से जिस तरफ से हवा नहीं आ रही उस तरफ से खोल सकते हो, तो उससे भी आप Ascites से काफ़ी हद तक बच सकते हो। अब आते हैं मेडिसिन की बात। मेडिसिन की बात कर लेते हैं कि क्या मेडिसिन दिया जाए अपने बर्ड को। अगर आप खुद से फीड बनाते हैं तो बड़े आसानी से अपने फीड के अंदर विटामिन सी ऐड कर दोगे, विटामिन सी ऐड कर दोगे तो आपके बर्ड को काफ़ी राहत मिल जाएगी Ascites से। अगर आप अपना फीड नहीं बनाते हो तो कम से कम दिन के टाइम में, दिन के टाइम में अपने बर्ड को विटामिन सी दो। किसी भी Ascites के लिए कोई बड़ी बड़ी कंपनी की दवा देने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसके अंदर भी विटामिन सी मिला के हज़ार रुपये किलो बेचते। विटामिन सी आपको जो है वो भी synthetic vitamin C, pure vitamin C के पीछे भी मत जाओ, सिंथेटिक विटामिन सी लो। आपको मैंने, मैं अपनी बात बताऊँ, सिंथेटिक विटामिन सी मैं अपने फीड में यूज करता हूँ, दो सौ सतासी रुपये किलो पड़ता है। तो दो सौ सतासी रुपये किलो लो और सात ग्राम जो है, सात ग्राम जो है हंड्रेड बर्ड के हिसाब से आप लगा दो, एकदम मस्त जो है बर्ड रहेगा। दिन के टाइम में लगा दो विटामिन सी। और कोई भी ये ब्रांड वो ब्रांड, मैं पहले बता दूं, Ascites जो है एक मतलब छुआछूत वाली बीमारी नहीं, जैसे कि अगर किसी एक बर्ड को हो गया ना तो वो दूसरे बर्ड को Ascites नहीं होगा, ठीक है। लेकिन ये मैनेजमेंटल प्रॉब्लम है, अगर आपका ऑक्सीजन किसी एक बर्ड को नहीं मिल रहा तो जाहिर सी बात है दूसरे बर्ड को भी ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, तो ये मैनेजमेंटल प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ऑक्सीजन अगर आप प्रॉपर दे रहे हो तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आप कुछ उसमें और दो, लेकिन विटामिन सी दिन के टाइम में चला दो। और ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो फीड के अंदर विटामिन सी चला दो। और वैसे फीड की ट्रेनिंग के लिए जुड़ना है तो आप लोग मुझे कॉल कर सकते हो चौरासी तेईस दस छिहत्तर बाईस पे, उसमें मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि कैसे आपको आ, मतलब कैसे अपना फीड फार्मूलेशन और सब कुछ कैसे करना है। तो उसके बारे में तो खैर ये आ, मतलब वो वाला वीडियो नहीं है फ़ीड फार्मूलेशन से रिलेटेड, ये तो सिर्फ Ascites से आप लोगों को Ascites के बारे में बता रहा हूँ कि Ascites से आप लोग अपने बर्ड को कैसे बचा सकते हो। तो सिर्फ और रात के टाइम में कभी भी विटामिन सी मत दो, दिन के टाइम में विटामिन सी दो, आप परफेक्ट रहेगा, बर्ड में कोई भी का, कोई भी कमी नहीं देखने को मिलेगी। और साइड से पर्दे ज़रूर लगाओ, ये वाले जो साइड वाले पर्दे हैं ना, अंदर, अंदर की तरफ से साइड वाले पर्दे हमेशा ज़रूर लगाओ, क्योंकि ये जो है ना सबसे ज़्यादा टेम्परेचर जो डाउन करते हैं ना, ये साइड वाले पर्दों की वजह से टेम्परेचर डाउन होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे भी पर्दे लगा के रखो, तो बाहर से आपने पर्दे लगा दिया तो आप ये नहीं कह सकते हो कि अब मैंने बाहर से पर्दे लगा दिए तो एकदम मैं संतुष्ट हूँ, अब मुझे कुछ नहीं हो सकता, Ascites वसाइटिस तो अब कुछ नहीं, मैं बच गया हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं। साइड वाले से की तरफ से अंदर की तरफ से पर्दे ज़रूर लगाओ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डाउन करते हैं यार। तो विटामिन सी दो, वो भी सिंथेटिक विटामिन दो सी दो, सात ग्राम हंड्रेड बर्ड के हिसाब से आपका बर्ड दिन के टाइम में दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। और या फिर जो है आप अपने बर्ड को Cinkara विंकारा भी दिन के टाइम में दे सकते हो, या विमरॉल, विमरॉल अगर Cinkara नहीं है तो आप विमरॉल दे दो, वो भी जो है आपके बर्ड के लिए ठीक रहेगा। तो इस तरीके से जो मैंने आपको बात बताई, जो मैंने आपको बात बताई है कि आपको पर्दे का ध्यान रखना है, आपको फ़ैन लगाना है, विटामिन सी देना है फीड के अंदर, आ, विटामिन और विटामिन सी अगर आप फीड अपनी खुद से नहीं बना रहे हो तो विटामिन सी देना है आपको अपने पानी के अंदर। इन सब बातों का ध्यान रखें, Ascites की प्रॉब्लम आपके बर्ड में नहीं आती है। तो बस यार आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई भी कमेंट हो Ascites से रिलेटेड तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो नीचे कमेंट में। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया यार तो चैनल को सब्सक्राइब करो। तो बस यार आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं हूं हुसैन अली खान, आप देख रहे हैं thebropoultry. Thank you, thank you for watching the Bro Poultry.